साथियों, इस आउपचारिक उद्गाटन से पहले, मैं खगडिया मैं अपने भाईयों और बहनों से बात कर रहा था। आज गाउं के आप सभी से बात करके मुझे खुद को कुछ राहत भी मिली है, संतोष भी मिला है। जब करोना महामारी का संकट बढ़ना शुरू हुआ था, तो आप सभी केंदर सरकार हो या राज़ सरकार, दोनों की चिंताओं में बने हुए थे। इस दोरान जो जहां था, वहां उसे मदद पहुचाने की कोशिश की गई। हमने अपने स्रमीक भाई बहनों के लिए स्पेशल स्रमीक ट्रेने भी चलाई। वाकई आज आपसे बात करके, आज आपकी उर्जा में भी जो ताज़गी थी और एक सम्मान का भाव था, विश्वास था, ये सब कुछ में महसूस कर रहा हूँ। कोरोना का इतना बड़ा संकट, पूरी दुनिया जिसके कारण हिल गई, सहम गई, लेकिन आप डट करके खड़े रह गए। भारत के गावों में तो कोरोना का जिस तरह मुकामला किया है, उसने शहरों को भी बहुत बड़ा सबक दिया है। सोचिए, 6 लाग से जादा गावों वाला हमारा देश, जिन में भारत की दो तिहाई से जादा आबादी, करीब करीब, 80-85 करोड लोग जो गावों में रहते हैं, उस ग्रामिण भारत में कोरोना के संक्रमन को आप सब गावों वासियों ने बहुती प्रभावी तरीके से रोका है। और ये जो हमारे गावों की जनसंख्या है, 80-85 करोड जो जनसंख्या है, अगर हिसाब लगाएं, तो ये जनसंख्या यूरोप के सारे देशों को मिला दें, तो उससे भी कहीं ज्यादा है। ये जनसंख्या पूरे अमेरिका को मिला दें, रूस को मिला दें, औस्ट्रेलिया को मिला दें, तो भी ये हमारे गावों की जनसंख्या उससे भी ज्यादा है। इतनी बड़ी जनसंख्या का, कोरोना के इतने सहच से मुकाबला करना, इतनी सफलता से मुकाबला करना, ये बहुत बड़ी बात है, हर हिंदुस्तानी इस बात के लिए गर्व कर सकता है। इस सफलता के पीछे हमारे ग्रामिन भारत की जागुरुकता ने काम किया है। पंचायत स्तर तक हमारी लोकतांत्रिक ववस्ताएं, हमारी स्वास्त सुविदाएं, हमारे चिकित्सा केंद्र, वैलनेस सेंटर, हमारे स्वच्चता अभ्यान की एहम भूमी का रही है। लेकिन इसमें भी ग्राउन पर काम करने वाले हमारे साथी, ग्राम प्रधान, आंगनवाडी वरकर, आशा वरकर, जिवी का दिदी, इन सभी ने बहुत बहतरीन काम किया है। और ये सभी वहवाही के पात रहे, अभिनंदन के पात रहे, प्रसमसा के पात रहे। साथियों, अगर यही बात, शायद इसे आधी भी, अगर कोई पस्षिम के देश में हुआ होता, तो नजाने दुनिया में, अंतराश्टियत्तर पर, इस सफलता की कितनी चर्चा होती, कितनी वहवाई होती,